बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ review Bremod keratin blowout का। Bremod keratin blowout बहुत ही आइडियल है उन बालों के लिए कि अगर आपके बाल ट्रीटेड हैं, chemically treated है और आप उन पर केराटिन करवाना चाहते हैं, आपने बहुत ज़्यादा केमिकल्स यूज़ किए हुए हैं या आपके बाल डैमेज हो चुके हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेटनिंग की वजह से या बहुत ज़्यादा फैशन डाई यूज़ करने की वजह से, और अब आप अपने बालों पे केराटिन करवाना चाहते हैं, तो ये केराटिन ऐसे बालों के लिए आइडियल है क्योंकि ये बालों को बिल्कुल भी डैमेज नहीं करता। कोई भी keratin treatment हो वो बालों को डैमेज बिल्कुल नहीं करता। लेकिन कुछ केमिकल्स ऐसे होते हैं जो कि थोड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं, यानी कि अगर हम बात करें रिबॉन्डिंग की तो जो इस तरह के ट्रीटेड बाल हैं जिनके एग्जांपल मैंने भी आपको दी, उन पे आप रिबॉन्डिंग बिल्कुल नहीं कर सकते क्योंकि रिबॉन्डिंग का जो मटेरियल होता है वो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होता है, जबकि केराटिन जो है वो हंड्रेड परसेंट सेफ होता है आपके बालों के लिए। इसके अंदर आपको दो प्रोडक्ट्स, दो बॉटल्स अवेलेबल होती है, ए एंड बी। अब ए का क्या काम होता है, ए एक क्लैरिफाइंग शैम्पू होता है और बी आपकी केराटिन की प्रोडक्ट होती है। अब मैं आपको इसको खोल के दिखाती हूँ। ये इसकी ए बॉटल है, यानी कि ये है आपका शैम्पू, ठीक है, प्यूरिफाइंग शैम्पू। इससे आपने अपने बालों को दो मरतबा अच्छे तरीके से वॉश करना है। कोई और शैम्पू क्यों नहीं यूज़ कर सकते, इसमें इस शैम्पू का ख़ास मकसद है, उसका मकसद ये है कि आपकी क्यूटिकल्स को ओपन करता है। जब तक आपके बालों के क्यूटिकल्स ओपन नहीं होंगे, आपकी ये केराटिन की जो प्रोडक्ट है, जो आपका केराटिन है, ये आपके बालों में पेनिट्रेट नहीं होगा और ना ही आपका कोई रिज़ल्ट आएगा जब तक आपके क्यूटिकल्स ओपन नहीं होंगे। तो आपके बालों के क्यूटिकल्स को ओपन करने के लिए ये क्लैरिफाइंग शैम्पू दिया गया है, ठीक है। इससे आपने दो, दो बार अपने बालों को वॉश कर लिया। वॉश करने के बाद आपने हंड्रेड परसेंट अपने बालों को सुखाना नहीं है, उनको एटी परसेंट आपने सुखाना है, ट्वेंटी परसेंट गीला रहने देना है और उन ट्वेंटी परसेंट गीले बालों पे आपने प्रोडक्ट बी को जितनी क्वांटिटी आपको चाहिए उतनी आपने इसको यूज़ करना है, ठीक है। ज़्यादा इसका यूज़ नहीं करना क्योंकि अगर आप इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करोगे तो इसको जब आप स्ट्रेट करोगे तो आपको मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाएगा और उसमें से हीट के दौरान, इसको स्ट्रेट करने के दौरान जो स्मेल होती है वो बेरेबल नहीं होती है। इसलिए जब भी आप ये ट्रीटमेंट करें लाजमी मास्क खुद भी पहन लें, अपने क्लाइंट को भी पहना लें। इस बॉक्स के, इसके जो बॉक्स है इसके पीछे ये सारा लिखा हुआ है इसका तरीका कि ए में आपने क्या करना है, बी में आपने क्या करना है, पूरी इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं। आपने इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है। जब कोई कंपनी कोई इंस्ट्रक्शन दे रही है पीछे तो इसके एक एक इंस्ट्रक्शन का एक ख़ास मकसद होता है और आपने सेम एज it is उसको उसी तरीके से फॉलो करना होता है, क्योंकि उन्होंने अपनी प्रोडक्ट जिस तरीके से बनाई गई है, क्योंकि हर कंपनी का तरीका एक नहीं होता, जितनी कंपनीज होगी या उतनी ही वैरायटी होगी, उतनी ही आपको अलग अलग तरीके मिलेंगे। किसी में keratin के बाद वॉश करवा देते हैं, किसी के बाद नहीं करवाते। ये Bremod है keratin, इसमें आपका जब ट्रीटमेंट कंप्लीट हो जाता है आपने वॉश नहीं करना, आपने तीन दिन के बाद वॉश करना होता है। लेकिन कुछ ट्रीटमेंट्स ऐसे हैं keratin के जिसमें वो सेम डे ही वॉश करवा देते हैं। तो जैसी इंस्ट्रक्शंस आपको दी गई हैं, अगर आप सेम टू सेम फॉलो करेंगे तभी आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। ए में आप देख सकते हैं इसमें डायरेक्शन फॉर यूज़ लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें आप ये लाइन देख सकते हैं कि dry hair eighty percent with a blow dryer. आपने ब्लो ड्रायर की हेल्प से अपने बालों को सुखाना है शैम्पू करने के बाद एट्टी परसेंट, ठीक है। इसके बाद बी की तरफ आ जाते हैं। बी में आपने इसको उन्होंने प्रोसीजर अपना पूरा बताया है। Start application leaving one inch hair from roots, यानी कि रूट्स को आपने इसको टच नहीं करना इस प्रोडक्ट को, जो बी वाली है। ए को आप कर लेंगे लेकिन बी को आपने रूट्स को टच नहीं करना। अपनी रूट से एक, बल्कि मैं कहूँगी डेढ़ इंच जो है ना आप छोड़ के फिर इस प्रोडक्ट को लगाना अप्लाई करेंगे, शुरू करेंगे, ठीक है। उसके बाद for chemically treated wash your hair two times, यानी कि अगर आपके बाल chemically treated हैं, आप फैशन डाई जैसे कि मैंने आपको बताया कलर ट्रीटेड हैं या पहले कोई ट्रीटमेंट करवाया हुआ है, तो आपने दो दफ़ा इसको वॉश करना है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, ड्रायर करना है, हेयर ड्रायर की, ब्लो ड्रायर की मदद से एटी परसेंट। इसके बाद जनाब for chemically treated damage hair allow hair to absorb the keratin for twenty minutes, यानी कि अगर आपके बाल chemically treated हैं, आपने कोई कलर ट्रीटमेंट या कोई और प्रोसीजर करवाया हुआ है और आपके बाल डैमेज हुए हुए हैं, तो आपने इस प्रोडक्ट को ट्वेंटी मिनट्स देने हैं। लेकिन अगर ऐसा कुछ भी नहीं है, आपके बाल बिल्कुल हेल्दी हैं, तो आप इसको थर्टी मिनट्स से फोर्टी मिनट्स भी दे सकते हैं। थर्टी मिनट्स पे मेंशन है, लेकिन फोर्टी मिनट्स भी आप दे सकते हैं। ट्वेंटी का अगर ट्वेंटी फाइव भी हो जाए तो इतनी, इसमें इतनी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, पाँच मिनट से इतना फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन बेहतर है कि जो टाइम मेंशन किया हुआ है उसमें ये बहुत ही ज़्यादा जो chemically treated बाल होते हैं ना, उन पे जो बिल्कुल ही डैमेज ही हो चुके होते हैं टोटली, उनको आपने ट्वेंटी मिनट्स देने हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे उन्होंने ये भी मेंशन किया हुआ है कि आपने अपने फ्लैट आयरन को किस तरीके से यूज़ करना है, उसकी हीट क्या आपने यूज़ करनी है। आपने जो है रूट से लेके एंड तक फाइव टू सेवन टाइम्स इसको यूज़ करना है। और अगर आपके एक्सट्रीमली कर्ली बाल हैं तो आपने seven to ten times straightener को यूज़ करना है। एक सेक्शन जो आप लेंगे ना, एक सेक्शन को आपने पाँच से सात मरतबा करना है, ये नहीं कि पूरे बालों को पाँच से सात मरतबा, एक एक सेक्शन आपने निकालना है और हर सेक्शन को पाँच से सात बार, और अगर एक्स्ट्रा कर लिए हैं तो सात से दस बार आपने इसको यूज़ करना है। इस पे इन्होंने हीट भी मेंशन की हुई है कि आपकी आयरन की जो हीट है वो क्या होनी चाहिए। और अब ये मैंने इसको थ्योरी जो है आपको इसको दे दी है, अब मैं आपको इसका प्रैक्टिकल भी करके नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी।
आ, ये वीडियो बताने का मकसद यही था कि अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा chemically treated हैं और आपको नहीं समझ आ रहा कि आपने किस तरीके से यूज़ करना है, या कुछ लोग घर में यूज़ करना चाहते हैं तो उनको नहीं समझ आता कि वो ले आते हैं किट के जी अब इसका करना क्या है, यूज़ करना है। तो सबसे पहली बात है कि आप जो भी किट लाएँ उसकी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करें तो कोई मसला नहीं होगा। इसके अलावा यूट्यूब पे भरी भरी होती हैं वीडियोस, आप उसमें से देख के गाइडलाइन ले सकते हैं। तो रिज़ल्ट इसका अच्छा है। बाकी ये क्या काम करता है, कैसा रिज़ल्ट देता है, ये मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। अल्लाह हाफिज़।